septic tank हमें कैसे बनानी है और हमारे बिल्डिंग के हिसाब से, यानी कि हम छोटा बिल्डिंग बना रहे हैं, बड़ी बिल्डिंग बिल्डिंग बना रहे हैं, यानी पर पर्सन capacity के हिसाब से हमें किस प्रकार डिज़ाइन करनी है और सेप्टिक टैंक बनाने में हमें किन इंपॉर्टेंट बातों का ख्याल रखना है। चलिए मैं वीडियो को डिटेल में शुरू करता हूं और आपको 10 बातें ये बताता हूं। अगर आप ये 10 बातें अपने सेप्टिक टैंक में ध्यान रखेंगे तो आपका सेप्टिक टैंक कभी वहां पे भरने की समस्या नहीं आएगी और आपका पैसे की भी बचत भी होगा। हमारा फर्स्ट पॉइंट यही कहता है कि सबसे पहले हमें अपने पर पर्सन capacity के हिसाब से सेप्टिक टैंक का हमें साइज डिसाइड कर लेनी चाहिए कि कितना होना चाहिए। As I S standard code जो हमारा two four seven zero one nine six three part one के हिसाब से पर पर्सन capacity के हिसाब से, यानी कि जो एक लोग का दिन भर की capacity है पानी की खपत की, उसके हिसाब से टैंक का साइज का यहाँ पे निर्माण किया जाता है। तो जो हमारा I S standard code है वो कहता है कि हमें जो सेप्टिक टैंक की चौड़ाई जो मिनिमम होती है ढाई फीट से तीन फीट से रखनी है, उससे कम नहीं रखनी है। और अगर आप ढाई फीट रखते हैं या तीन फीट रखते हैं तो तीन फीट का जो भी आप चौड़ाई लेते हैं, चौड़ाई का तीन गुना लंबाई दिया जाता है। अगर आप तीन फीट चौड़ाई रखते हैं तो नौ फीट टैंक की लंबाई बनेगी। और वहीं इसकी गहराई के हिसाब से मैं बता दूं कि गहराई जो होता है वो कम से कम एक मीटर यानी तीन सवा तीन फीट के करीब आपको गहराई रखनी है, उससे कम आपको गहराई नहीं रखनी है। तो अगर आप चार से पाँच पर्सन के लिए टैंक बनाना चाहते हैं तो आपका ये तीन फीट चौड़ा और नौ फीट लंबा और फिर आपका तीन साढ़े तीन फीट गहरा जो सेप्टिक टैंक है ये काफ़ी सूटेबल रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये कहता है कि हमें अब ये डिसाइड करना है कि सेप्टिक टैंक हमें बनाना कहाँ है। सेप्टिक टैंक दोस्तों अक्सर हम अपने बेडरूम के नीचे या किचन के या फिर पूजा रूम के नीचे नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वहाँ बार बार अगर आपको सफाई करवाने की समस्या होती है तो वहाँ पे फिर गंदगी स्मेल आने लगती है, तो इसलिए आपको इन जगहों से दूर होके कर बनाना चाहिए। दूसरी बात कि जब भी आप अपना बिल्डिंग बना रहे हैं या जो भी है आपका आउटर दीवार है, तो दीवार से आप कोशिश करें कि दो से तीन फीट की दूरी मेंटेन करके और तब बनाया जाए। सेप्टिक टैंक के अंदर आपका कोई भी फुटिंग या कॉलम का बेस नहीं आना चाहिए। तीसरी बात आपको ये बता दूं कि अगर वहीं आप वास्तु वास्तु के हिसाब से अगर सेप्टिक टैंक बनाना चाहते हैं तो नॉर्थ वेस्ट जो डायरेक्शन होता है वो सबसे सूटेबल होता है हमारे सेप्टिक टैंक के लिए। और सेप्टिक टैंक आपको कोशिश ये करना चाहिए कि अगर आपका जो जीना निकला है यानी स्टेयर केस है, स्टेयर केस के नीचे जो जगह खाली होता है वहाँ बना सकते हैं, या फिर पार्किंग में आप वहाँ पे सेप्टिक टैंक बनवा सकते हैं। पार्किंग के नीचे आपका जो जगह होता है वो आपका यूजफुल होता है सेप्टिक टैंक के लिए। नेक्स्ट पॉइंट भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि सेप्टिक टैंक जो बनानी है वो आपको ब्रिक वर्क का बनानी है या आरसीसी की सेप्टिक टैंक बनानी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आ, आपका अगर वो नीचे का ज़मीन का वाटर लेवल ऊपर है या फिर आपका जहाँ टैंक बना रहे हैं उसके आसपास नदी नाला या पानी की समस्या है, वहाँ पानी लगी रहती है, या फिर ऐसा है कि यहाँ पे मतलब ये है कि आप अगर ज़्यादा खुद खुदवाते हैं तो आपका वाटर लेवल तुरंत निकल आता है, तो उस जगह पे आपको आरसीसी का सेप्टिक टैंक बनाना चाहिए। आरसीसी के सेप्टिक टैंक में जो आरसीसी का बेड होता है यानी जो फर्श होता है वो चार इंच का आपको पूरा आरसीसी का सिंगल जाल डाल के या डबल जाल डाल के फिर उसका ढलाई करवानी चाहिए। और उसका जो आपका आरसीसी का दीवार भी वहाँ पे कम से कम चार इंच आप ऐसा करें कि अंदर से आरसीसी का सिंगल जाल में दीवार करवा लें, फिर बाहर से उसका चार इंच का ईंट लगवा दें तो पूरा आपका नौ इंच का थिकनेस वहाँ पे मिल जाता है। वहीं अगर आप ब्रिक वर्क का बनाना चाहते हैं तो ब्रिक वर्क जैसे आपका वाटर लेवल कम है, बहुत नीचे है और या फिर पानी की कहीं से सीपेज उपेज की समस्या नहीं है, कहीं से पानी लगने की समस्या नहीं है, तो उस जगह पे आप आराम से सेप्टिक टैंक जो है ब्रिक वर्क का बनवा सकते हैं। बस उसमें आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी आप सेप्टिक टैंक का आउटर दीवार बनाए वो नौ इंच का दीवार आपको बनानी है और उसमें जो मसाला यूज करना है वो आपको एक रेशियो चार का उसमें या ज़्यादा से ज़्यादा एक रेशियो पाँच का मोर्टार यूज करना है। वहीं बीच का जो पार्टीशन वाल होता है वो आपको चार इंच के ईंट की दीवार बनानी है, चार से पाँच इंच की आप दीवार बना सकते हैं। और उसका जो मोर्टार उसमें आपको यूज करना है एक रेशियो तीन, एक रेशियो चार मिनिमम यूज करना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। ये भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें हम देखते हैं कि लोग अक्सर जो होता है अपने शहरों में या फिर जिनके पास जगह की कमी होती है वो दो पार्टीशन में यानी कि बीच में एक पार्टीशन डलवाते हैं और दो बॉक्स उनका बन जाता है, यानी दो पार्ट में सेप्टिक टैंक बनवा लेते हैं। लेकिन दोस्तों मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता दूं या लोगों के जो भी यहाँ पे सेप्टिक टैंक जो बने हुए हैं उनकी समस्या को देखते हुए मैं अपना यहाँ पे सजेशन दे रहा हूँ कि दो पार्ट वाला जो सेप्टिक टैंक होता है वो दोस्तों बहुत ही हमारे लिए कोई उसका एडवांटेज नहीं है, उसमें हमेशा हमारा नुकसान होता है। उसमें पहला प्रॉब्लम क्या होता है कि वो या तो जल्दी भरने की उसमें समस्या आ जाती है, क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि दो पार्ट वाले में आप जब स्लज का वहाँ पे इनलेट पाइप से जब स्लज आता है तो नीचे से आप जानते हैं कि एक ही उसमें पार्टीशन होता है तो वो नीचे से खुला रहता है, तो हमारा जो स्लज होता है वो दूसरे में भी जमा होने लगता है। तो जो हमारा पानी है, पानी जो वहाँ पे जल्दी से भर जाता है और पानी भरने के बाद फिर क्या होता है कि हमारा सेप्टिक टैंक भर जाता है, तो हमें बार बार सफाई की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि कभी भी आप तीन पार्ट वाला यानी कि तीन चैम्बर वाला आप वो सेप्टिक टैंक बनवाएं। तीन चैम्बर में आपको दो पार्टीशन देनी पड़ती है। उसमें आपको फ़ायदा ये होता है कि जब स्लज आता है तो दूसरे चैम्बर तक ट्रांसफ़र होता है नीचे से और फिर तीसरे में नहीं जाता है, दूसरे चैम्बर तक स्लज अपना जमा होता है, फिर तीसरे में वहाँ ऊपर की तरफ से एक फीट नीचे दीवार बनाया जाता है, तो अब वहाँ से वाटर फिल्ट्रेशन होकर तीसरे में जाता है और तीसरे से सिर्फ पानी हमारा बाहर निकलते रहता है। तो इस तरह हमारा जो कम से कम जो स्लज है दो दो ही तक रह जाता है और हमारा टैंक जो भरने की समस्या जल्दी जल्दी होती है वो बहुत हद तक कम हो जाती है। और हमें जो टैंक सफाई करने की ज़रूरत होती है वो कम से कम आपका तीन से चार साल या पाँच साल में फिर सफाई करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप तीन तीन चैम तीन पार्टीशन वाला अगर आप सेप्टिक टैंक बनाते हैं तीन पार्ट वाला, तो उसमें आपको जितने भी पार्ट बनाए उसके ऊपर आपको दो बाई दो का मैन होल जगह ज़रूर छोड़ देनी है, क्योंकि दोस्तों अगर कोई भी आपका काम होता है तो आपको वहाँ से मैन होल रहता है तो आसानी रहती है काम करने में, या फिर आपको सफाई करनी होती है तो मैन होल से ही बाद में सफाई होती है, चाहे कितना भी दिन वो सेप्टिक टैंक आपका चले। सेप्टिक टैंक में हमें जो नेक्स्ट हमारा जो काम होता है ये होता है कि जो हम आउटलेट और इनलेट पाइप इसमें लगाते हैं उसकी जो आपको डाया रखनी है वो कम से कम चार इंच की रखनी है। और जो आप एयर के लिए यानी गैस निकलने के लिए पाइप लगाते हैं वो आपको दो से तीन इंच का पाइप यूज करना है। पीवीसी का आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और आपको गैस का यहाँ पे पाइप आपको सेप्टिक टैंक पे ज़रूर लगानी है ताकि आप स्मेल से बचे रहें।